गाईज आज हम बात करने वाले हैं वीवो के तरफ से जो वीवो Y20i आया है मॉडल उसके बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे इस मॉवाइल के बाले में जितने फीचर्स हैं हमारे पास 3GB, 64GB वाला वैरियंट है इससे पहले हमने एक वीडियो बना रखी है Y20i पर अगर आपको वह एक नहीं है तो आप वह भी देख सकते हैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तो आज हम बात करेंगा Y20i के बारे में और इसके क्या फीचर्स हैं जो भी चीज़े हैं इसके बारे में उन सभी के बारे में इस वीडियो में कवर करेंगे और अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल पन्नु टेक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए बैल को आल पे कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुं सके सबसे पहले तो चलिए इस मोवाइल के बारे में हम जान लेते हैं तो यहां पे कुछ बेसिक चीज़ें जो कि बॉक्स के उपर मेंशन है यहां पे 5000 MPR की बैटरी है और ट्रिपल कैमरा है और साइड फिंगर मौंटेड है और उस चीज़ के बारे में बताया गया है और कहीं न कहीं अभ बॉक्स को हम करते हैं ओपन और देखते हैं बॉक्स में क्या-क्या कंटेंट देखने को मिलते हैं तो बॉक्स ओपन करने पर सबसे उपर हमें इन्वैलम मिलता है जिसमें क्या है कि आपको सभी को पता है कि इन्वैलम में एक ट्रांस्पैरेंट कवर होता है और एक सिमिज हमें देखने को मिलता है एक charger और सबसे पहले यहां पर बात करें तो इसमने को मिलत है पता नहीं क्यों लेकिन वीवो में आज 2020 चल ला है और इस समय Micro USB Type-C देखने को मिलती है बट इसमें हमें Micro USB मिली है पता नहीं क्यों और यहां पे मिलता है वीवो का वही trending सा एक means charger जो की 18 वार्ड का fast charging है और उसी के साथ that's all अब हम बात करते है finally phone के look की तो जो phone का look है वो आप देख सकते हमारे पास इसमें यह वाला color है वैसे इसका dark blue color भी available है market में तो यहां पे पीशे सेड़ से देखें और इसका look wise अगर हम बात करें तो ठीक है अच्छा लगता और in hand अगर feeling की बात करे तो वो भी हमें अच्छा देखने को लगता है पीशे की और इसके camera है तो अगर camera की हम बात करें तो यहां पे हमें 3 camera देखने को मिलते हैं उसके बात करें तो यहां पे टॉप पे हमें कुशनी देखने को मिलता है और साइड में इसको बूट कर देते हैं तब तक उसके basic features के बारे में हम बात करेंगे तो हमने जैसा है कि बता दिया हो यहां पे वीवो की branding रिख रही है और टॉप में यहां पर है तो टॉप साइड बिल्कुल हमें blank दिखते है कोई चीज नहीं है और left side में right side में sorry देखें तो यहां पे volume rocker और fingerprint जो mounted है वो power button के साथ ही हमें देखने को मिलता है और left side में देखें तो यहां पे sim slots हमें देखने को मिलता है जिसमें हम sims वगेरा डाल सकते हैं और नीचे की तरफ वही basic सा interface जो की 3.5 mm jack है microphone है micro usb charging cable और speaker हमारे grill हो है और सबसे पहले अगर हम इसके display की बात करें तो यहां पे हमें जो इसका display देखने को मिलता है वह मिलता है 6.51 inches का display जो कि full hd plus नहीं है यहां पे हमें मिलता है 720 और 1600 megapixel वाला display जो कि इस mobile में हमारी समझ से full hd जरिस्पे होना चाहिए था और सामने की और बात करें तो 8 megapixel का f 1.8 aperture का camera हमें देखने को मिलता है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो बात करें तो यहां पे हमें काफी पतले से एजस साइड में देखने को मिलते हैं और यहां पे हमें operating system android 10 देखने को मिलता है जो कि fun touch OS 10.5 सपोर्ट करता है उसी के साथ में अगर हम बात करें इसके connectivity की तो connectivity TV में काफी features देखने को मिलते हैं तो अभी बात करेंगे उसके बाद हम बात करते हैं कैमरे के बारे में तो camera यहां पे हमें उन्हें जैसे बताया था कि 13 megapixel का primary camera में देखने को मिलता है f 2.2 aperture के साथ जिसके आप यहां पे picture quality देख पा रहे हैं कि कैसा देखने को मिलता है उसी के साथ जो दो हमारे secondary camera हमें देखने को मिलते हैं वो 2 megapixel और f 2.4 aperture के साथ हमें देखने को मिलते हैं यहां पे हमने एक normal picture लिया और इसी को हम digital zoom के साथ भी picture ले सकते हैं और दोनों का comparison आप देख सकते हैं display पे जैसा कि आपके सामने ही आ रहा हैं तो camera की quality में अगर बात क करें तो camera काफी हद तक सही है जो कि वीवो अपने मॉवाइल में camera के बहुत ख्याल रगता है तो camera को देखें तो काफी सही है युनिक साथ आप दोनों picture देख सकते हैं एक normal angle के साथ है दूसरे 2x zoom के साथ हमने click की है तो बाकी guys आप बदाएए कि आपको यह mobile कैसा देखने मे लगता है कैसा लगा आपको अभी तक mobile और बाकी आप look wise देखी सकते हैं और अगर हम इसमें processor की बात करें तो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है Qualcomm का snapdragon 460 chipset और यह 3Gv RAM और 64Gv storage के साथ वीडियो कैसी लगी गया ज़रूर बताएए like करिये comment करिये channel को subscribe नहीं किया तो जल